इस लेक्चर के अंदर हम थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स इक्वेशन को देखेंगे और उन कॉम्प्लेक्स equations को यहाँ पे लिखने की हम कोशिश करते हैं and then we will see कि किस तरीके से उनके आंसर्स हम फाइंड आउट कर सकते हैं। मैं दोबारा से अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। यहाँ पे मैं लिखता हूँ solving solving complex complex equations solving complex equations. और ऑब्वियसली जब भी कभी हम ऐसा काम करेंगे जो पहले से डिफरेंट हो तो मैं एक लाइन लगा लेता हूँ ताकि वो लाइन हमें सेपरेशन जो है वो प्रोवाइड कर दे। अब यहाँ पे जो हमने सॉल्व करनी है इक्वेशन, मैंने डायरेक्ट इक्वेशन लिखा करनी है, कोड लिखा करना है और आपने उसको फॉलो किया करना है, ठीक है। मैं अब एक ही चंक में थोड़ा सा हैवी किस्म की कोडिंग लिख देता हूँ। अब आपको समझ आएगी कि ये क्या है। हमने इक्वेशन को रिजॉल्व करना है मैट्रिसेस के अंदर, ठीक है, और इससे आप इन्वर्स करके अपनी equations जो हैं वो भी बना सकते हैं। It's totally up to you कि आप किस तरीके से equations जो हैं वो लिखते हैं, but for now I will write down equations. Wait a minute, मैं ये ये जो equations हैं ना इनको और भी अच्छे तरीके से आपको लिख के दिखाना चाह रहा हूँ। जस्ट अ सेकेंड, कॉपी। अगर यहाँ पे लेटेक का कोड चला, so I am hopeful, yes, so ये हमारे पास इक्वेशन है, it's working, that's good. ये लेटेक है जी। लेटेक क्या होती है, मैं इसके साथ ना ही पंगा लूँ फ़िलहाल के लिए यहाँ से, तो ठीक है। ये हमारे पास दो equations हैं, इनको बोलते हैं complex equations. ये कॉम्प्लेक्स इक्वेशन जो हैं ये हमें हेल्प आउट करती हैं टू राइट डाउन समथिंग जो इस तरीके से हमने लिखा है। और ये जो कोड मैंने लिखा है ये बेसिकली आपका लेटेक की लैंग्वेज के अंदर है, जिसे हम लेटेक्स बोलते हैं ज़्यादातर, L A T E C T A X, LaTeX, ठीक है। अब इसको हमने रिजॉल्व किया मैट्रिक्स के अंदर, वन प्लस टू आई यहाँ पे आ गया, ठीक है, और इसी तरीके से टू जे आ गया हमारे पास, और इसी तरीके से हम आगे जो है वो डिफरेंट किस्म की वैल्यूज़ जो हैं वो लिख रहे हैं। और यहाँ पे अक्सर औकात आप देखेंगे कि आपके पास जो कोड है वो आपने खुद से बनाना होता है कि आपके पास जो कोड है वो किस तरीके से आ रहा है and how you can actually perform different kind of things. अगर मैं यहाँ पे इसी इक्वेशन में देखूँ वन प्लस टू आई, यहाँ पे वन प्लस टू आई है, ठीक है, और फिर एक्स आ रहा है, इसका मतलब है कि सबसे पहला जो यहाँ पे ए कम्प्लेक्स के अंदर है वो होना चाहिए वन प्लस टू आई। तो मैं इसी कोड को सेपरेट लिखता हूँ यहाँ पे और ए अंडरस्कोर कॉम्प्लेक्स ये देखते हैं, तो हमारे पास वन प्लस टू जे यहाँ पे लिखा आ रहा है, तो यहाँ पे जे नहीं होना चाहिए था, आई होना चाहिए, ठीक है। वन प्लस टू आई मैंने लिख दिया यहाँ पे, और फिर बाद में देखते हैं हमारे पास आगे क्या चीज़ आ रही है। और आपने देखा होगा कि मैंने जैसे ही आई लिखा है तो मेरे पास ये रेड हो गया, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है वो विल सी दैट. हमारे पास अगर जे लिखते हैं तो इट वॉज फाइन. सो इसका मतलब ये हुआ कि आप आई या किसी भी एक पैरामीटर को जे में भी लिख सकते हैं, it's totally up to you. और ये जे या आई क्या है, ये एक क्वांटिटी है, तो मैंने इस वजह से इसे जे में लिखा because when I write down this in I, this one in I, this one in I, so it shows me something like दिस कि जी यहाँ पे कोई एरर आ रही है and there is something invalid. So इस वजह से यहाँ पे जे लिखा गया है, ठीक है। So we will see later on कि ये क्यों लिखा गया। बाय द वे ये हमारे पास वैल्यू आ गई, जे का मतलब ये है कि कोई भी एक कम्प्लेक्स नंबर। सो मैंने अज्यूम किया कि जो आई है उस जे के इक्वल है due to the programming thing, इसको हम बाद में रिजॉल्व करेंगे। हमने मैट्रिक्स ए बना लिया यहाँ पे, कम्प्लेक्स ए। अब हम दूसरा कॉम्प्लेक्स बनाते हैं सेम उसी इक्वेशन को तोड़ के। कम्प्लेक्स मैं क्यों लिख रहा हूँ, सिर्फ क्योंकि ये कम्प्लेक्स इक्वेशन है, यानी कि इसमें आई जे के वगैरह यूज़ हो रहा है। बी कम्प्लेक्स बना लिया, सिंपली आपने सॉल्व कर लेना है एक्स के लिए, तो एक्स कम्प्लेक्स आपके पास ये आ जाएगी, यानी कि पहली वैल्यू आपकी एक्स की है, दूसरी आपकी वाई की है। That simple it is. So इस तरीके से आप इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। और अगर आप चाहें, अगर आप चाहें तो सेम चीज़ को एक ही कोड स्निपेट के अंदर लिख के लाइक दिस इसको रन करें, आपके पास पूरा सोल्यूशन आ जाएगा। अब आपको समझ आई होगी मैंने यहाँ से मैट्रिक्स बनाना आपको क्यों सिखाए हैं, क्योंकि अब जिसको वो नहीं समझ आई ना मैट्रिक्स बनाने की, उसको कुछ भी समझ नहीं आ रहा होगा यहाँ पे, राइट? ऐसे ही है, समझ आ गई बात की? सो, आपको हमेशा इस बात का ख्याल रखना है कि how do you write this code और किस तरीके से आपकी इक्वेशन जो है वो ट्रांसफ़र कर रही है इन टू मैट्रिसेस। और मैट्रिसेस का मतलब भी यही है कि आप किस तरीके से मैट्रिसेस को परफॉर्म करते हैं and how you can utilize the power of matrices in in finding different things. ठीक है, ये क्लियर हो गया आपको यार, इतनी सी बात है। Linear Algebra numpy का एक फंक्शन है, उसके आगे भी फंक्शंस हैं, सो आप कोई भी अप्लाई करके सॉल्व भी कर सकते हैं equations को और कुछ और भी काम कर सकते हैं। अब अगले लेक्चर में मैं आपको एसवीडी बताने वाला हूँ, एसवीडी यानी कि सिंगुलर वैल्यू डिकम्पोजिशन कैसे की जाती है।